Hey guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ताज़े ताज़े आम से बना बिल्कुल बाज़ार जैसा, बल्कि बाज़ार से भी अच्छा और बाज़ार से भी ज़्यादा थिक और टेस्टी माज़े की रेसिपी। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैंने लिए पाँच ताज़े ताज़े आम और इसको अच्छी तरह वॉश करके इसका छिलका उतार लेंगे। उसके बाद सारे आम को हमें छील लेना है और उसके बाद एक प्लेट लीजिए और उसमें सारे आम को चाकू से काट लेंगे, यानी आम के सारे पल्प को अलग कर लेंगे और गुठलियों को छोड़ देंगे। भाई गुठलियों का Maaza थोड़ी ना बनेगा, इसको तो छोड़ना ही पड़ेगा। तो इसी तरह हमें सारे आम के पल्प निकाल लेने हैं। मैं तो गुठलियों में से भी खखोड़ खखोड़ कर निकाल रही हूँ चाकू से आम को। तो सारे पल्प निकालने के बाद इसको हमें बॉईल करना है। आप इसको पतीले में भी बॉईल कर सकते हैं आठ से दस मिनट के लिए, या फिर इसको कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं दो से तीन सीटी आने तक। मैं इसको बॉईल करने वाली हूँ कुकर में। आप इसको पतीले में भी कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी पके हुए आम है। सारे पल्प को मैंने अलग कर लिया है और इसको डाल दिया है कुकर में और इसमें डाल रही हूँ मैं कम से कम हाफ ग्लास पानी। फिर इसको हाई फ्लेम पर मैं तीन सीटी आने तक पका रही हूँ। पाँच आम से लगभग डेढ़ लीटर हमारा Maaza बनकर तैयार हुआ था। Maaza को मैंने थोड़ा थिक ही रखा था, मार्केट से थोड़ा ज़्यादा थिक था। पहले हम लोग मार्केट से Maaza मंगा कर पीते थे तो पहले थोड़ा थिक भी था, लेकिन इधर बहुत ज़्यादा पतला हो गया है। खैर कोई बात नहीं, मार्केट वाला Maaza पतला कर दिया गया है तो क्या हुआ। तो जब तक आम के सीज़न चल रहे हैं तब तक Maaza बना बना कर पीते रहिए और घर वालों को भी पिलाते रहिए। हमारा आम हो चुका था बॉईल, इसको मैंने प्लेट में निकाल दिया और थोड़ा ठंडा होने देंगे। और दूसरी तरफ मैं बना रही हूँ चाशनी। चाशनी के लिए मैंने लिया एक पैन में दो ग्लास पानी और एक कप चीनी। चाशनी को हमें एक या दो तार की नहीं बनानी है, बस चीनी पानी में अच्छी तरह घुल जाए, बस इतना ही हमें चाहिए। तो ये लीजिए, चीनी अच्छी तरह पानी में घुल चुका है। अब इसको रखते हैं साइड में और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। मैंने आम को कुकर से निकाल कर ठंडा होने के लिए रख दिया था और ये ठंडी हो चुकी है, तो अब इसको मिक्सर जार में निकाल कर पीस लेंगे। इसको पीसने के बाद एक छन्नी लीजिए, उसके बाद जो भी पिसा हुआ मैंगो पल्प है ना, उसको छन्नी में डाल कर अच्छी तरह छान लीजिए। वैसे तो ये बहुत ही स्मूथ लग रहा है, फिर भी हमें इसको छान लेना है क्योंकि आम की गुठलियों में रेशे होते हैं ना, वो नहीं आना चाहिए, वरना वरना Maaza में रेशे मिलेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए बेहतर है कि आप इसको छान लीजिएगा। बस इसको छन्नी से छान लीजिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा छानने में क्योंकि ये काफ़ी थिक है। आम को मैंने बॉईल किया था, उसमें से पानी निकला था तो उसको मैं अलग कर ली हूँ ग्लास में। और जब ये छानने में मुश्किल हो रहा है तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिला रही हूँ, वही आम वाला। वैसे इसको मुश्किल नहीं है छानना, बस थोड़ा सा टाइम लगता है।
भाई, किसी भी चीज़ को बनाने के लिए पेशेंस तो रखना पड़ेगा, बट इन मक्खियों में बिल्कुल भी पेशेंस नहीं है। ये आई जा रही है, आई जा रही है, बस न कि ये मैंगो प्यूरी में डूब मरे। आम के इस सीज़न में इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए और जो लोग आपके फैमिली में Maaza पीना पसंद करते हैं उनको भी पसंद आएगा, क्योंकि ये बाज़ार से भी ज़्यादा प्योर और टेस्टी बनता है और बाज़ार से भी ज़्यादा थिक बनता है। वैसे आम के सीज़न के बाद तो हमें बाज़ार से ही पीना पड़ेगा Maaza मंगाकर, लेकिन जब तक आम के सीज़न चल रहे हैं तब तक बनाते हैं और पीते हैं। टोटल आम की प्यूरी छानने के बाद मैंने इसमें मिला दिया चाशनी। थोड़ा थोड़ा करके मिला रही हूँ, लेकिन मैंने इसमें टोटल चाशनी मिला दी थी और इसको मिक्स भी करती जा रही थी कि कहीं ये पतली ना हो जाए, लेकिन ये पतली नहीं हुई थी। और ऊपर से भी इसमें थोड़ा सा पानी डालना पड़ा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा थिक थी। वैसे दो गिलास की चाशनी इसमें डालने के बाद फिर से मैंने इसमें एक गिलास के करीब पानी मिलाया। पानी दो बार करके मिलाई थी, हाफ हाफ गिलास। वैसे अगर आपका Maaza ज़्यादा थिक बने तभी आप उसमें थोड़ा सा पानी मिला लीजिएगा, नहीं तो बस चाशनी से ही काम चला लीजिए। Homemade maaza को आप एक सप्ताह तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि अगर आप इसमें एक्स्ट्रा और पानी मिलाना चाहें, अगर आपका Maaza ठीक हो गया, अगर आपको Maaza स्टोर करके रखना है तो उसमें गर्म पानी मिलाइएगा, और नहीं तो अगर तुरंत पीना है तो उसमें ठंडा पानी भी मिला सकते हैं। फिर इसमें निचोड़ देंगे एक नींबू को और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये मुझे काफ़ी थिक लग रहा था, फिर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करी। और हाँ, दो गिलास चाशनी इसमें मिलाने के बाद मैंने एक गिलास पानी और मिलाया है, थोड़ा थोड़ा करके मिलाया है और वो भी गर्म पानी मिलाई हूँ। एक बार में ज़्यादा मत डाल दीजिएगा पानी, एकदम से पतली ना हो जाए। और हाँ, और इस टाइम पर आप इसको टेस्ट भी करके देख लीजिए। वैसे पके आम तो मीठे होते ही हैं। और चाशनी बनाया था मैंने 250 ग्राम चीनी मिलाकर, और ये Maaza बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। इसको मैंने दो घंटे फ्रिज में रखा और अभी हमारे घर में सब लोग पीने के लिए बेताब हो रहे हैं। और अभी मैं इसको निकाल ले रही हूँ ग्लास में। तो इतना सारा मैंने निकाल लिया है सबके लिए, और भी Maaza बचा है कुकर में। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि बिना SUBSCRIBE किए ना जाएं।